हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका Achievers_tube पे। स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं BHU BSc entrance math और बायो ग्रुप के लिए एक स्पेशल सीरीज चला रहा हूँ स्टूडेंट्स, इसमें मैं फिजिक्स का पोर्शन पढ़ा रहा हूँ। तो स्टूडेंट्स, मैंने काफ़ी टॉपिक्स फिजिक्स में कवर कर लिया है और उनसे रिलेटेड BHU के क्वेश्चंस भी कराए हैं, उनसे रिलेटेड थ्योरीज और कॉन्सेप्ट भी आपको बता दिया है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, अगर आप इस बार BHU ENTRANCE देने वाले हैं तो आप Achievers_tube को फॉलो करके फिजिक्स पोर्शन को देख सकते हैं, ये आपके एंट्रेंस एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होगा। सीरीज BHU BSc entrance के लिए और बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। CBSE, ICSE या स्टेट बोर्ड की फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं या BHU ENTRANCE से रिलेटेड थ्योरीज और न्यूमेरिकल्स पढ़ना चाहते हैं तो आप Achievers_tube को फॉलो कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको organ pipe की थ्योरीज पढ़ाऊंगा और इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स कराऊंगा स्टूडेंट्स, जो न्यूमेरिकल्स BHU ENTRANCE में आए हुए हैं। आपको थ्योरी समझ में आ जाती है, किसी भी एंट्रेंस में आए हुए क्वेश्चंस को कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो इसलिए मैं स्टूडेंट्स क्वेश्चंस कराने के पहले थ्योरीज बता देता हूं, जिससे कि थ्योरीज बताने से आपके अदर एग्जाम्स की भी प्रिपरेशन होती रहेगी और आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाएगा। और एक दो न्यूमेरिकल्स इसलिए करा देता हूं जिससे आप समझ पाएँ कि किस तरीके से हमें फॉर्मूले को अप्लाई करना है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें स्टूडेंट्स, जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन तुरंत मिल पाए। जैसे ही मैं आपके लिए कोई वीडियो बनाता हूं आपको नोटिफिकेशन मिल पाए स्टूडेंट्स, और आप उस वीडियो को देख के अपना नोट्स प्रिपेयर कर पाएँ और बोर्ड एग्जाम और एंट्रेंस एग्जाम दोनों में आप बेहतर परफॉर्म कर पाएँ स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि vibration of air column in a closed organ pipe. Organ pipe है ये स्टूडेंट, air coulmn है, इसमें अगर आप फूंक मारते हैं तो आपको सीटी सुनाई देती है, जैसे आपका बांसुरी हो गया, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इंस्ट्रूमेंटल चीज़ों में, या आप नॉर्मली भी देखते होंगे तो आप फूंक मारते हैं, कोई ऐसी चीज़ है यहाँ पे वन साइडेड क्लोज्ड है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये साइड क्लोज्ड है और ये साइड ओपन है स्टूडेंट्स, और आप फूंक मारते हैं तो आपको एक साउंड हल्की सी सुनाई देती है, और अगर आप थोड़ा तेज फूंक मारते हैं तो साउंड तेज सुनाई देती है, तो फ्रिक्वेंसी यहाँ पे बढ़ती है, और, और तेज अगर फूंक मारते हैं तो साउंड और तेज सुनाई देती है। तो स्टूडेंट हल्के साउंड के लिए स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं fundamental tone फर्स्ट हार्मोनिक जो जनरेट हो रहा है, और यहाँ पे स्टूडेंट्स जैसे ही आप थोड़ा फूंक तेज मारते हैं तो आपको यहाँ पे फर्स्ट ओवरटोन मिलता है या थर्ड हार्मोनिक मिलता है आपको, और यहाँ पे स्टूडेंट्स सेकंड ओवरटोन मिलता है और फिफ्थ हार्मोनिक मिलता है। तो स्टूडेंट्स अभी देखेंगे कि क्लोज organ pipe में फ्रिक्वेंसीज किस किन रेशियो में मिल रही है अगर हम फूंक को बढ़ाते जा रहे हैं तो। तो यहाँ देख सकते हैं जो organ pipe है उसकी लेंथ एल है स्टूडेंट्स। और स्टूडेंट यहाँ पे हम जब कोई एयर कॉलम यहाँ पे जैसे ही फूंक मार रहे हैं तो यहाँ पे स्टूडेंट देख रहे हैं कि यहाँ पे एंटी नोड बन रहा है और यहाँ पे नोड बन रहा है स्टूडेंट्स। एंटी नोड वहाँ पे है स्टूडेंट्स जहाँ पे आपका एम्पलीट्यूड काफ़ी हायर है, देख सकते हैं, और यहाँ पे जीरो है स्टूडेंट्स एम्पलीट्यूड। तो यहाँ पे नोड बन रहा है और यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या है, एंटी नोड बन रहा है। तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होती है, मैं आपको बता दूं, जो एंटी नोड और नोड के बीच की डिस्टेंस होती है वो होती है लेमडा बाई फोर, तो वेवलेंथ डिवाइडेड बाई फोर। तो स्टूडेंट इस पॉइंट को भी ध्यान रखें, कभी-कभी एंट्रेंस में डायरेक्ट इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नोड और एंटी नोड के बीच की डिस्टेंस कितनी है। और स्टूडेंट्स आप ये भी जानते हैं कि हम velocity equals to frequency multiply by wavelength हम लगाते हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, अभी हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं frequency equals to velocity divided by wavelength. तो स्टूडेंट यहाँ पे जो एल है, पहला जो इसकी डिस्टेंस हमें पता चल गई कि मान लीजिए इस केस में लेमडा वन है हमारी वेवलेंथ, तो लेमडा वन बाई फोर, क्योंकि इसके बीच की डिस्टेंस कितनी है नोड और एंटी नोड के, lambda one by lambda by four, तो लेमडा वन बाई फोर आ जाएगी डिस्टेंस, तो L equals to lambda one by four, तो इंप्लाइज हो जाएगा lambda one equals to four L. तो स्टूडेंट और हमें पता है N one N equals to B by lambda, तो N one equals to B by lambda one, fundamental tone या फर्स्ट हार्मोनिक जो आ जाएगा N one equals to B by four L. तो इस पॉइंट्स को बहुत ही ध्यान रखें और ये भी ध्यान रखें ये फर्स्ट हार्मोनिक है और fundamental tone है हमारा closed organ pipe के लिए स्टूडेंट्स, क्योंकि अभी मैं आपको open organ pipe भी पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए स्टूडेंट्स। और यहाँ पे जो वी है स्टूडेंट्स वो स्पीड ऑफ साउंड है, ये आप ध्यान रखें। तो ये स्पीड ऑफ साउंड है स्टूडेंट्स, और एल जो है organ pipe की लेंथ है, और आपका जो लेमडा है वो wave लेंथ है, और बी है जो स्पीड ऑफ साउंड है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। ए जो है एंटी नोड है और एन जो है नोड है आपका, और जो डिस्टेंस है नोड और एंटी नोड के बीच वो लेमडा बाई फोर है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना इस केस में, इस केस में तो हमने निकाल लिया frequency B by four L. अब स्टूडेंट्स देखते हैं अपना फर्स्ट ओवरटोन और थर्ड हार्मोनिक के केस में। तो स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं आप कि लेमडा टू मान लीजिए इसकी वेवलेंथ है, तो स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं लेमडा बाई फोर और ये lambda by four plus lambda by four, तो three times lambda by four. तो यहाँ पे स्टूडेंट मान लेते हैं कि हमारी वेवलेंथ लेमडा टू है, तो ये जो एल लेंथ में एल इक्वल टू हो जाएगा three lambda two by four. तो स्टूडेंट्स यही देख सकते हैं आप, एल इक्वल टू हो जाएगा three lambda two by four, तो यहाँ पे लेमडा टू इक्वल टू हो जाएगा फोर एल बाई थ्री। तो हमारा जो फर्स्ट ओवरटोन या थर्ड हार्मोनिक के लिए फ्रिक्वेंसी आ जाएगी students N two equal to B by lambda two हम लगाएंगे तो आ जाएगी three B by four L. इसे थर्ड हार्मोनिक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट्स ये थ्री टाइम्स एन वन के बराबर है, तो थ्री टाइम्स एन वन के बराबर है, इसलिए स्टूडेंट्स इसे थर्ड हार्मोनिक कहेंगे। और ये फर्स्ट ओवरटोन है स्टूडेंट्स, जब हम तेजी से फूंक मारते हैं तो air coulmn में हमें फ्रिक्वेंसी जो है हाई मिलती है, तो यहाँ पे थर्ड हार्मोनिक मिल रहा है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स यहाँ पे फिर आप देख सकते हैं जो हमारा सेकेंड ओवरटोन है या फिफ्थ हार्मोनिक है वो देख सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए वेवलेंथ लेमडा थ्री है इस केस में, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लेमडा थ्री बाई फोर तो एंटी नोड और नोड के बीच की डिस्टेंस होगी, और ये हो जाएगा लेमडा थ्री बाई टू और ये भी लेमडा थ्री बाई टू, तो lambda three by two plus lambda three by two plus lambda three by four हो जाएगा five lambda three by four. तो एल इक्वल टू हो जाएगा five lambda three by four, तो L equal to five lambda three by four, तो इसलिए lambda three equal to four L by five. तो स्टूडेंट्स एन थ्री की जो वैल्यू हो जाएगी बी बाई लेमडा थ्री, तो B by lambda three equal to हो जाएगा B divided by four L, बाई फाइव, तो स्टूडेंट ये आ जाएगा five B by four L. तो स्टूडेंट्स इसकी जो वैल्यू होगी वो फाइव टाइम्स एन वन हो जाएगी। तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो रहा है कि फाइव टाइम्स एन वन, तो यहाँ इसीलिए स्टूडेंट्स इसे फिफ्थ हार्मोनिक कहेंगे और ये सेकेंड ओवरटोन है स्टूडेंट्स हमारा। तो स्टूडेंट यहाँ पे हम एक रेशियो निकाल के देख लेते हैं कि N one is to N two N three कितना आ रहा है। तो देख रहे हैं वन थ्री फाइव। तो स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि closed organ pipe के लिए जो हमारा harmonics मिल रहा है वो ऑड है, ऑड harmonics मिल रहे हैं हमें वन थ्री फाइव के मल्टीपल में। तो यहाँ पे जो भी पॉइंट बता रहा हूँ आप बहुत ही ध्यान रखें, ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो closed organ pipe के केस में ऑड harmonics बन रहे हैं स्टूडेंट्स, इस बात का ध्यान रखें। तो स्टूडेंट्स अगर आपको एन वन दे दिया जाता है और पूछा जाता है फर्स्ट ओवरटोन क्या होगा, तो आप समझ सकते हैं three N one, second overtone क्या होगा तो फाइव एन वन, और थर्ड ओवरटोन क्या होगा तो आप समझ सकते हैं सेवन एन वन। तो स्टूडेंट्स अब देखते हैं हम अपना open organ pipe के लिए। तो students vibration of air coulmn in an open organ pipe. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं आप दोनों साइड में ओपन है। तो स्टूडेंट्स जहाँ ओपन होगा वहाँ एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा तो एंटी नोड बनेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए एंटी नोड यहाँ पे बन रहा है, एंटी नोड यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे नोड बन रहा है स्टूडेंट्स। वहाँ पे मैंने बताया था आपको नोड और एंटी नोड के बीच की डिस्टेंस है स्टूडेंट्स वो लेमडा बाई फोर होती है। तो यहाँ पे स्टूडेंट लेमडा बाई फोर ये हो गया और लेमडा बाई फोर ये हो गया, तो लेमडा बाई टू आ जाएगा। तो स्टूडेंट इस केस में मान लीजिए लेमडा वन है हमारी वेवलेंथ, तो ये लेमडा वन बाई टू, तो L equal to lambda one by two, तो लेमडा वन इक्वल टू हो जाएगा टू एल और N equal to B by lambda, तो ये हो जाएगा बी बाई टू एल। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे फर्स्ट fundamental tone या फर्स्ट हार्मोनिक हमें जो मिल रहा है वो बी बाई टू एल मिल रहा है स्टूडेंट्स, और हमें ओपन closed organ pipe के केस में बी बाई फोर एल मिल रहा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि फ्रिक्वेंसी open organ pipe के केस में ज़्यादा है, फंडामेंटल जो टोन है या फर्स्ट harmonics है open organ pipe का वो closed organ pipe से ज़्यादा है, नियर अबाउट टू टाइम्स, क्योंकि अभी करेक्शन भी इसमें देखेंगे स्टूडेंट्स। एंटी नोड से एंटी नोड की जो डिस्टेंस और नोड से नोड नोड की जो डिस्टेंस होगी वो लेमडा बाई टू होगी स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं एंटी नोड से एंटी नोड की डिस्टेंस लेमडा बाई टू, तो लेमडा वन बाई टू, तो यहाँ पे हमें जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है स्टूडेंट्स वो मिल गया B by two L. Student इस केस में देखते हैं जब हम तेजी से फूक मारेंगे तो यहाँ पे एनोड और यहाँ पे एनोड और यहाँ पे बीच में देख लीजिए नोड बनेंगे दो जगह। तो स्टूडेंट इस केस में अगर हमारी वेवलेंथ लेमडा टू हो तो हमें ये जो लेंथ मिलेगी वो मिलेगी two lambda two by two, L equals to two lambda two by two, तो lambda two equals to two L by two, ये हो जाएगा two N two, two B by two L. तो student B by two L जो है वो क्या है, फर्स्ट harmonics है हमारा, तो ए टू एन वन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं N two equals to two N one, तो यहाँ पे इवन harmonics हमें मिला है, तो सेकंड harmonics, तो फर्स्ट ओवरटोन या सेकंड harmonics जो है स्टूडेंट्स open organ pipe के केस में वो मिला है टू एन वन, तो हमारा फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी से टू टाइम्स है, तो सेकंड harmonics है, तो ये इवन harmonics हमें मिल रहा है स्टूडेंट इस केस में। तो स्टूडेंट देखते हैं थर्ड केस में, अभी अपना थर्ड केस में कि हमने और तेजी से अगर फूक मारते हैं तो हमें यहाँ पे देख सकते हैं एनोड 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 एनोड, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं एनोड से एनोड और फिर एनोड से एनोड, फिर थ्री टाइम्स एनोड से एनोड मिल रहा है, तो three times three lambda three by two हो जाएगा।
और यहाँ पे तीन नोड भी बने हुए हैं। तो three lambda three by two यहाँ पे एल की जो वैल्यू हो गई three lambda three by two हो गई, तो लेमडा तो lambda three equals to two L by three, तो N three equals to B by lambda three, तो ये हो गया three B by two L, तो थ्री एन वन। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रेशियो है N one is to N two is to N three का, वो one is to two is to three है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या हो रहा है, आप देख रहे हैं कि ऑड harmonics भी मिल रहा है, इवन harmonics भी मिल रहा है, तो one is to two is to three आ रहे हैं। तो यहाँ पे open organ pipe के केस में students even and odd harmonics both are available, इस बोथ आर अवेलेबल है स्टूडेंट्स किस केस में, open organ pipe के केस में। तो closed organ pipe के केस में ध्यान रखें कि सिर्फ ऑड harmonics मिलते हैं और open organ pipe के केस में आपको इवन और ऑड दोनों harmonics अवेलेबल रहते हैं स्टूडेंट्स। तो ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं स्टूडेंट्स, तो इन दोनों कॉन्सेप्टों को ध्यान रखें। स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स इसमें मैं आपको एक करेक्शन बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट्स जो air coulmn होता है वो इस बाउंड्री तक ही नहीं होता, इससे थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो इसलिए स्टूडेंट्स यहाँ पे करेक्शन फैक्टर हम यूज करते हैं। और स्टूडेंट्स ये करेक्शन फैक्टर डिपेंड करता है रेडियाई पे, organ pipe की जो रेडियाई है या डायमीटर कह लीजिए या रेडियाई, उस पर डिपेंड करता है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स जो एल होता है एक्चुअली में वो एल प्लस ई होता है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ये लेंथ है एल प्लस ई, तो करेक्शन हम ऐड कर लेते हैं लेंथ की। और इस साइड भी अगर open organ pipe है तो दो करेक्शन फैक्टर इंक्लूड होगा, क्योंकि यहाँ पे भी ई और यहाँ पे भी ई। इसमें तो स्टूडेंट्स ये क्लोज है तो यहाँ पे बस ई ऐड होगा। तो स्टूडेंट इस केस में क्या हो जाएगा, हमारा जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी होगी हो जाएगी B divided by four L plus E, L की जगह हम L plus E, E correction factor हम ऐड कर लेंगे। और यहाँ पे स्टूडेंट्स जो open organ pipe के केस में हमारा होगा उसमें क्या करेंगे हम, B divided by two L plus two E, तो यहाँ पे स्टूडेंट टू टाइम एल में टू टाइम्स ई ऐड हो जा रहा है, तो स्टूडेंट्स इसलिए ये करेक्शन फैक्टर हम इंक्लूड कर लेंगे यहाँ पे। अगर स्टूडेंट्स अगर प्रॉब्लम में आपको करेक्शन विथ करेक्शन पूछता है तो आप करेक्शन का यूज करें, नहीं तो आप डायरेक्टली विदाउट करेक्शन वाले फॉर्मूले यूज करके क्वेश्चंस की ऑप्शंस कैलकुलेट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। उसमें आप कंफ्यूज ना हो कि हर जगह आपको करेक्शन यूज करना ही है। स्टूडेंट्स ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि आपका करेक्शन फैक्टर क्या है या वो किस पे डिपेंड करता है, तो इसका ध्यान रखें। और ई की वैल्यू जो होती है student zero point six multiply by radius या zero point three multiply by diameter, तो इस पॉइंट का भी ध्यान रखें। और जो मैंने जैसा कि आपको बताया कि करेक्शन फैक्टर है तो एंड करेक्शन जो है स्टूडेंट्स ये depends on radius and diameter. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि अगर रेडियाई ज़्यादा होगा, ई पे यहाँ से देख सकते हैं रेडियाई अगर ज़्यादा है आपका जो फ्रिक्वेंसी है वो घट रही है। तो स्टूडेंट्स अगर डायमीटर ज़्यादा डायमीटर का पाइप होगा तो वहाँ पे फ्रिक्वेंसी कम मिलेगी, और आप देख सकते हैं अगर पाइप की पाइप का डायमीटर कम है तो हमें फ्रिक्वेंसी ज़्यादा मिलेगी। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो स्टूडेंट इस तरीके से हमने open organ pipe, close organ pipe और एंड करेक्शन देख लिया organ pipe के केस में कि हमें करेक्शन किस तरीके से करना है। स्टूडेंट्स अब हम देखेंगे प्रॉब्लम्स। तो स्टूडेंट्स ये 2018 में आई हुई प्रॉब्लम है, BHU ENTRANCE में आई हुई प्रॉब्लम है, 2018 में आई हुई थी ये problem. The frequency of first overtone in closed organ pipe is same as that of first overtone in case of open organ pipe. First overtone है closed organ pipe का वो इक्वल है first overtone in case of open organ pipe के। तो स्टूडेंट अगर length of closed organ pipe दिया हुआ 30 सेंटीमीटर है तो length of open organ pipe आपको बतानी है।
तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप समझ पा रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फर्स्ट ओवरटोन जो है क्लोज organ pipe का होता है three B by four L, और स्टूडेंट्स जो फर्स्ट ओवरटोन होता है open organ pipe के केस में होता है two B divided by two L या बी बाई एल। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लेंथ है क्लोज organ pipe के केस में वो दिया हुआ है, तो ये लेंथ जो है स्टूडेंट्स दी हुई है, और यहाँ पे स्टूडेंट इसे एल डैश मान लेते हैं, एल डैश हमसे पूछा हुआ है स्टूडेंट्स। तो एल मान लीजिए आपका क्लोज organ pipe का लेंथ है और open organ pipe का जो लेंथ है स्टूडेंट्स एल डैश है, तो एल हमें दिया हुआ है थर्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स बी से भी कैंसिल हो जाएगा, स्पीड ऑफ साउंड तो स्टूडेंट्स सेम होगा, तो इसे कैंसिल कर देंगे। तो थ्री बाई फोर और एल की जो वैल्यू है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स जो क्लोज organ pipe के केस में जो हमें एल की वैल्यू दी हुई है वो है थर्टी सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम थर्टी सेंटीमीटर रख देंगे स्टूडेंट्स। तो three divided by four multiply by thirty equals to one by L dash, L dash जो है स्टूडेंट्स वो open organ pipe के केस में लेंथ है, तो three L dash equals to हो जाएगा वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो एल डैश इक्वल्स टू आ जाएगा हमारा फोर्टी सेंटीमीटर, हमारा क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स open organ pipe की जो लेंथ है वो आ जाएगी फोर्टी सेंटीमीटर। तो इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा स्टूडेंट्स, सेकंड ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो हमारा open organ pipe की लेंथ कितनी आई स्टूडेंट्स, फोर्टी सेंटीमीटर, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। स्टूडेंट्स ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे दो हज़ार सत्रह में इसी तरीके का क्वेश्चन पूछा गया था, जैसा कि मैं आपको बता रहा था थ्योरी से। In open organ pipe the possible harmonics will generate. तो open organ pipe में स्टूडेंट्स कैसे harmonics हम जनरेट कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया कि दोनों एंड से अगर पाइप ओपन है तो वो open organ pipe है। उस केस में मैंने आपको बताया था कि इवन ऑड दोनों तरीके के harmonics आपको मिलते हैं, जो N one is to N two is to N three होता है वो one is to two is to three होता है। तो ओनली ऑड ये तो गलत हो जाएगा, ओनली इवन ये भी गलत है, प्राइम नंबर ये भी गलत है, ऑल नंबर्स। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या है, ऑल नंबर्स, क्योंकि हमें वन टू थ्री सब मिल रहे हैं तो वो तो यहाँ पे स्टूडेंट ये तो हो नहीं सकता, ये नहीं हो सकता, प्राइम नंबर जनरेट तो हो नहीं रहा है, तो ऑल नंबर्स यहाँ करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो थर्ड ऑप्शन क्या होगा स्टूडेंट्स, करेक्ट ऑप्शन होगा स्टूडेंट्स। open organ pipe के केस में हमें इवन और ऑड दोनों harmonics मिलते हैं, इसलिए स्टूडेंट्स यहाँ पे थर्ड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन होगा स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आपको थ्योरी से क्वेश्चन समझ में आया होगा कि थ्योरी में मैंने ये बात आपको बताई थी। तो अगर स्टूडेंट्स इस केस में आपको क्लोज्ड organ pipe पूछ देता तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होता, क्योंकि उसमें ओनली ऑड harmonics मिलते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पे open organ pipe पूछा है तो इसमें आप जानते हैं कि इवन और दोनों तरीके के harmonics मिलते हैं। तो, तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे organ pipe की थ्योरीज देखी, open organ pipe और क्लोज organ pipe के केस में, और हमने एंड करेक्शन भी देखा स्टूडेंट्स कि किस तरीके से एंड करेक्शन रेडियाई और डायमीटर पे डिपेंड करता है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो स्टूडेंट्स चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें स्टूडेंट्स, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें स्टूडेंट्स, जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके जैसे ही मैं आपके लिए कोई वीडियोस बनाता हूँ। तो स्टूडेंट्स अपनी तैयारी करते रहिए और बोर्ड एग्जाम और एंट्रेंस एग्जाम दोनों की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से करते रहिए। अगर स्टूडेंट्स इस बार आप बोर्ड स्टूडेंट्स हैं तो आप अपने कॉन्सेप्ट को बहुत ही अच्छा कर सकते हैं और बोर्ड एग्जाम में बेहतर कर सकते हैं। और अगर इस बार स्टूडेंट्स आप एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं जैसे एनडीए, या नीट का एग्ज़ाम या bhu bsc entrance, तो आप उसके फिजिक्स पोर्शन में बेहतर कर सकें। इसके लिए मैं यहाँ पे स्टूडेंट बना हुआ हूँ आपके साथ। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैक्सिमम से मैक्सिमम टॉपिक कवर कर सकूँ स्टूडेंट्स, लेकिन मुझे पीएचडी का काम भी रहता है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स Achievers_tube के साथ बने रहिए और इसी के साथ मैं स्टूडेंट्स अपनी वीडियो को समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हुए अपनी पढ़ाई करते रहिए।